असलाम लेकुम मैं हुरजिया आज हम बनाएंगे चॉकलेट केक बीदाउट ओवन के एक दम सौप्ट पॉंची मूँ में जाते ही घुल जाएगा बिल्कुल मार्किर के जैसा केक हम घर पर बनाएंगे आप लोग हमारे तरीके से बनाएंगे तो पहली बार में ही केक एक दम पर्फेक्ट बने गा ना तूटेगा ना जलेगा तो आए हम बनाना स्टार करते हैं आज भनाने जारहे हैं वन केजी का चॉकलेट के यह प्रीमिक्स पॉबडर एक सो दस रुपए का मिलता है मार्किर में हर जगा मिल जाता है तो यह लृज़ी तरीके से बन जाता है तो इ करेंगे फ organization क्यों सोबकित कि दो प्रमू पमसिया हम है हुआ है है मैं टोकलेट बॉल पति ना है तो आप लोगों को इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और ते रहे केंगे अच्छे से हमस्क्रीट इसमें कोई लंस वगयरा ना रहें आप लोगों को अगर चॉकलेट बॉल पत्ती वगयरा अगर सीखना है तो आप लोग करिएगा इंशालला हम जरूर बताएंगे आप लोगों को देखिए इसको हम अच्छे से मिक्स कर लिये हैं मिक्स हो गया है तीन से चारी मिनट लबा है इसको मिक्स करने में और इसकी कैसिस्टेंसी देखिए आप लोग देख सकते हैं इस तरीके की होनी चाहिए एक दम परफेक्ट हमारा बैटर बना है अब इसमें हम बटर एट देखिए हम बटर पिगला कर रख दिये थे 1-4 dependent क निच्ट कर देंगे और अच्छे से फिर हम इसको मिक्स कर देंगे मिक्स कर के करेंगे इसको डाले से अच्छे से अब अच्छे से यह mix हो गया है यह देखिए केक का वैटर हमारा रेडी हो गया है इसकी consistency देखिए इस तरीके की होनी चाहिए इसकी consistency एकदम perfect है इस तरीके का गिलना चाहिए वैटर अब इसको हम एक बाउल में टांसफर करेंगे, मोल्ड में जिसमें हम केक बनाएंगे, हम केक बनाने के लिए मोल लिए हैं, मोल्ड में पैसले हम ओईल लगा देंगे, चारो तरफ अच्छे से हमको लगा देना है ओईल को, फिर इसमें हम एक पेपर इसी के साज का हम कट कर लिए हैं, अब इसक ओपर भी हम ऑफिडिया अउइल लगा देएंगे यह देखें पूरियादी में चारों तरफ हम द्रीम कर लिए हैं चारों तरफ लगा दियेए हैं तो इससे करें कोरें आ हम ट्रांस्पर कर देंगे अब बैटर हम इसी मोल्ड में टांसफर कर देंगे इसकी कैसिस्टेंसी किस तरीके की है इस तरीके का गिरना चाहिए अब इसको हम ऐसे टैप टैप कर लेंगे इससे अच्छे से हमारा बैटर अंदर तक चला जाएगा हम बिना ओवन का बता रहे हैं बनाना हम इसको कूकर में बनाएंगे एक कूकर में बहुत जल्दी बन जाएगा केक हमारा जम सॉप और इस पॉंजी हमारा केक बनेगा कूकर को हम रग दिए थे 10 नट हो गया है अब इसको हम प्लेट को ऐसे उलटी रग देंगे अब इसके ऊपर हम इसको रख देंगे अब लीड हम लगा देंगे और इसमें की हम सीटी निकाल दिये हैं हम रबर भी इसमें की निकाल दिये हैं अब इसको हम 35 से 45 मिनट तक पकने देंगे केक को सीलो फ्लेम पर देखे 45 minute में हमारा केक बनका रेडी हो गया है एदेखे इस्टिक हम अंदर तक डाल रहे हैं अच्छे से पाक चुका है इस्टिक में बिलकुल भी लग नहीं रहा है तो केक हमारा बन चुका है अब केक को हम निकाल लेंगे देखे केक स्टैंड है इसके उपर हम ऐसे केक को इसके उपर टैप करेंगे हम यह देखिए केक हमारा अच्छे से निकल गया है माशालला कितना स्पॉंजी बना है केक हमारा अब इसको हम निकाल देंगे कि देखिए बिलकुल भी केक हमारा जला नहीं है कितना स्पॉंजी है आप लोग देख सकते हैं अब इसको हम कट करेंगे अब केक को हम कट कर लेंगे बिसमिल्ला इरहमाल रहीम वैसे हम केक को घुमाते हुए कट कर लेंगे एक दम इजी तरीके से कट जाएगा क्रीमिक्स पॉडर हम एक किलो लिये थे ना तो एक किलो में ये देड़ केजी से भी ज़्यादा बनेगा केक क्रीम अगेरा जब हम एट करेंगे इसमें तो ये देड़ केजी से भी ज़्यादा बन जाएगा के इसको हम घुमाते हुए कट कर लिए एक कट हो गया है अब इसको हम निकाल देंगे एक slice को यह देखिए माशालला कितना अच्छा cut हुआ है और जालियां देखूं इसमें कितनी अच्छी बनी है यह perfect हमारा दो बनकर ready हुआ है अब इसको हम side में रख देंगे एक slice को cut कर लिए हैं अब दूसरी slice हम ऐसे घुमाते हुए हमारी slice cut हो गई है एक दम easy तरीके से हम ऐसे cut कर लेंगे और cake को हम अच्छे से ठंडा करेंगे अभी थोड़ा गरम है इसमें से भाब भी निकल रही है अभी हम इसको ठंडा करेंगे बस ऐसे ही slice को हम cut कर लेंगे चार slice हमारी cut होगी इसमें देखे केक की slice को हम cut कर लिए है एक चार slice cut कर लिए है माशालला कितनी अच्छी cut होई है हमारी recipe कैसी लगी अच्छी लगी हो तो हमारी चैनल को लाइब सब्स्ट्राइब शेयर जरूर करिएगा इंशालला हम फिर मिलेंगे एक new recipe के साथ लाफीज